Hey guys, this is Preeti, welcome back to my channel. Guys, आज हम बात करने वाले हैं एक British psychological thriller के बारे में जिसका नाम है dont hang up. ये फिल्म 2016 में रिलीज हुई थी। This film is written by Joe Johnson and directed by Alexis Wajsbrot and Damien Macé. इस फिल्म की IMDb rating है 5.6 आउट ऑफ 10 और 86% गूगल यूजर ने इसे लाइक किया है। ये फिल्म शुरू होती है रात के ठीक तीन बजकर तेईस मिनट पर। हम एक लेडी मिसेस कोलबेन को देखते हैं जो सो रही थी। अचानक से उनका फ़ोन रिंग होता है और वो जैसे ही उस कॉल को रिसीव करती है उन्हें पता चलता है ये पुलिस का कॉल था। एक ऑफिसर उन्हें इन्फॉर्म करते हैं उनके घर में दो इंट्रूडर्स हैं। उनके इंटेंशन अभी तक क्लियर नहीं है मगर वो लोग डेंजरस भी हो सकते हैं। मिसेस कोलबेन बहुत ज़्यादा डर जाती है क्योंकि इस वक्त उनके घर में सिर्फ वो और उनकी बेटी है, वो दूसरे कमरे में है। वो जल्दी से अपने बेटी को बचाने जाती है मगर ऑफिसर उन्हें मना करते हैं। वो उन्हें अपने ही रूम में दरवाज़ा बंद करके छुपने की सलाह देते हैं, नहीं तो पुलिस को टारगेट फिक्स करने में प्रॉब्लम होगी और उनकी बेटी को वो लोग ही संभाल लेंगे। तो मिसेस कोलबेन वैसा ही करती है, लेकिन अचानक से उन्हें फ़ोन पे ऑफिसर्स की कुछ कन्वर्सेशन सुनाई देता है कि उनकी बेटी को हॉस्टेज बना लिया गया है। तो वो पैनिक करने लगती है और उनके हाथ से फ़ोन नीचे गिर जाता है। तो उसके बाद उस ऑफिसर ने और क्या कहा वो मिसेस कोलबेन को सुनाई नहीं दिया, मगर हम सुन पाते हैं ये एक प्रैंक कॉल था। चार teenagers Brady, Sam, Mosley and Roy मिलकर ये सब किया करते हैं। इनके ग्रुप का नाम था प्रैंक मंकी 69 और वो लोग ऐसे ही प्रैंक कॉल करके लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। अपने एंटरटेनमेंट के साथ साथ वो लोग इन वीडियोस को सोशल मीडिया में भी अपलोड करते हैं जिससे उन्हें ढेर सारा व्यूज़ और अटेंशन मिलता है। आजकल तो वो लोग काफ़ी फेमस भी होने लगे हैं। उनका फॉलोअर्स बढ़ रहा था और वैसे भी अगर इन छोटे-छोटे हार्मलेस एक्ट से अगर किसी को हंसाया जाए तो उसमें बुराई क्या है। वो लोग किसी को हर्ट तो नहीं कर रहे, मगर क्रिटिक्स भी उनके कुछ कम नहीं। कुछ लोग उनके इन हरकतों से बहुत नाराज़ होते हैं, मगर ये लोग तो प्रैंकस्टर्स हैं, कहाँ रुकने वाले। नेक्स्ट सीन में हम सैम को देखते हैं। आज वो घर में अकेला है क्योंकि उसके पेरेंट्स बाहर गए हुए हैं और उसका मूड भी कुछ ठीक नहीं क्योंकि उसकी गर्लफ्रेंड पेयन उससे बात नहीं कर रही। ऐसे में उसे चीयर अप करने घर आता है ब्रैड और सैम के मना करने के बावजूद वो फिर से प्रैंक कॉल्स करने लगता है। आज का पहला कॉल वो करता है लैरी को जो सैम का पड़ोसी है। वो लोग नियर बाय कैफे में कॉल करके एक पिज़्ज़ा ऑर्डर करते हैं लैरी के नाम पर और लैरी को कॉल करके इन्फॉर्म करते हैं कि आजकल शहर में पिज़्ज़ा डिलीवरी के नाम पे चोरी बहुत हो रही है। तो लैरी को जब अपने घर के सामने ऐसा ही एक बंदा दिखता है वो तो बैट लेकर उसे मारने जाता है, लेकिन ये तो मोस्टली था प्रैंक मंकी 69 ग्रुप का और एक मेंबर, तो वो इजीली समझ गया था ये काम तो उसके दोस्तों ने ही किया है। तो वो बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गया था। लेकिन सैम उससे वो पिज़्ज़ा खरीद लेता है और उसे समझा बुझाकर वापस भेज देता है और उसके जाने के बाद ही वो लोग फिर से लोगों को डिस्टर्ब करना शुरू कर देते हैं। लेकिन इस बार उनके साथ कुछ अलग होता है। वो लोग एक नंबर पे कॉल करते हैं, जो आदमी फ़ोन रिसीव करता है वो बाकियों से बिल्कुल अलग था। वो बहुत ही आसानी से गेस कर लेता है ये कोई प्रैंक कॉल है। इनफैक्ट वो तो ये तक जानता था ये लोग कौन है।
लेकिन ये कैसे पॉसिबल है? इस नंबर को ट्रेस कर पाना तो इम्पॉसिबल है। मगर लगता है इस आदमी के पास ऐसे बहुत सारे इन्फॉर्मेशन है जो एपरेंटली किसी को मिल पाना इम्पॉसिबल है। इस आदमी को इनका काम, इनका नाम सब कुछ पता है, एड्रेस पता है, इनके फैमिली इश्यूज के बारे में पता है। इनफैक्ट उन्हें तो ये भी पता है ब्रैड अभी सैम के घर में है। इनिशियली वो लोग कॉल रिसीव नहीं कर रहे थे, मगर धीरे धीरे वो लोग डरने लगते हैं। ये आदमी तो उन्हें धमका रहा है, कह रहा है वो लोग सबका मजाक उड़ाते हैं, लेकिन आज रात वो इन लोगों को मजाक का असली मतलब समझाएंगे। इसका असली नाम तो उन्हें पता नहीं था, मगर वो अपने आप को मिस्टर ली कह रहा था। और ये मिस्टर ली उन्हें वार्न भी करते हैं, no matter what don't hang up, मतलब कुछ भी हो जाए उन्हें फ़ोन नहीं काटना। वैसे ही वो लोग इनफ डरे हुए थे। ऊपर से उसी वक्त दरवाजे पर कोई नॉक करता है। वो लोग दरवाज़ा खोलने जाते हैं तो दरवाजे पर पेयन थी और वो यहाँ पर पिज़्ज़ा डिलीवरी करने आई थी। वो काफ़ी नाराज़ दिख रही थी। उसका कहना था उन लोगों ने इंटेंशनली उसे यहाँ पर बुलाया है, क्योंकि मोस्टली यहाँ से जाने के बाद ही उसे मैसेज किया था कि आज उसकी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही तो वो आज छुट्टी ले रहा है। और उसके बाद ही इन लोगों ने मतलब सैम और ब्रैडी ने इंटेंशनली पिज़्ज़ा ऑर्डर किया है जिससे पेयन को यहाँ पर आना पड़े, क्योंकि उन्हें पता है और कोई डिलीवरी बॉय तो नहीं है। सैम तो बिल्कुल हैरान हो जाता है क्योंकि उन्होंने तो कोई पिज़्ज़ा ऑर्डर किया ही नहीं था। लेकिन अभी जब पेयन यहाँ पर आ गई है तो सैम उससे कुछ मिनट के लिए बात करना चाहता है और हमें पता चलता है पेयन ऐसे ही किसी प्रैंक कॉल को लेकर डिस्टर्ब्ड है। सैम उसे समझाता है उसने कुछ नहीं किया, वो कॉल ब्रैड ने किया था, मगर सबको पता है ये लोग ग्रुप में काम करते हैं। हम ब्रैड को उनके बातों को चोरी छुपे सुनते हुए देख पाते हैं। पेयन ने क्या कहा, उन दोनों में सब कुछ ठीक ठाक हुआ कि नहीं, ये जानने में उसे कुछ ज़्यादा ही इंटरेस्ट था। एनीवेज, पेयन निकलने के बाद उन्हें पता चलता है मिस्टर ली को पेयन के बारे में भी पता है, उनके झगड़ने के बारे में, इवन उसके यहाँ पर आने के बारे में भी। ब्रैड जब इस बार फ़ोन काट देता है तो वो वार्न करता है इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा, एंड ही मेंट इट. वो ब्रैड के फ़ोन पे कुछ वीडियो मैसेजेस भेजता है जो बहुत ब्लरी था, लेकिन ऐसा लग रहा था उसने एक आदमी को रस्सी से बांध रखा है। अजीब बात तो ये था इस आदमी को ये तक पता चल रहा था वो लोग आपस में क्या बात कर रहे हैं। धीरे धीरे मामला सीरियस हो रहा था। वो लोग समझ गए थे ये कोई मजाक तो नहीं है, ये आदमी सच में एक साइको है, क्योंकि इस बार उसने ब्रैड के फ़ोन पे जो फोटो भेजा था उसमें क्लियरली विजिबल है इस आदमी ने दो व्यक्तियों को हॉस्टेज बनाया है और वो है ब्रैड के पेरेंट्स। ये फोटो देखकर ब्रैड तो कुछ सोचने की हालत में ही नहीं था। तो सैम उसे संभालता है। उस फोटो को देखकर वो समझ गया था ये आदमी ब्रैड के घर में ही उसके पेरेंट्स को हॉस्टेज बनाया है। इसका मतलब ये है ये आदमी भी अभी भी ब्रैड के घर में ही है, उन्हें सिर्फ पुलिस को कॉल करना है, बाकी का काम तो वो लोग ही करेंगे। सैम का गेस तो बिल्कुल सही था, मगर वो पुलिस को कॉल नहीं कर पाता क्योंकि मिस्टर ली ने ऑलरेडी इस घर के लैंडलाइंस और उन दोनों के मोबाइल फ़ोन्स को ट्रैक कर लिया था। अभी वो सारी लाइंस उनके कंट्रोल में था, मतलब पुलिस समझकर वो लोग जिससे बात कर रहे थे वो मिस्टर ली था।
लेकिन ब्रैड चुप तो नहीं बैठ सकता था। वो बाहर भागता है किसी नेबर से मदद मांगने। ठीक उसी समय फिर से एक मैसेज पॉप आउट होता है जिसमें मिस्टर ली ब्रैड को इस घर से निकलने से मना कर रहे थे, नहीं तो उसकी पेरेंट्स जिंदा नहीं बचेंगे। ये आदमी उन्हें देख रहा था, किसी तरह से ये आदमी उन पर नजर रख रहा था और उनके हर एक स्टेप को फॉलो कर रहा था। मगर कैसे? और जवाब था सैम का लैपटॉप। हाउस ने सैम के लैपटॉप और टीवी को हैक किया है, वहां से ही वो सब कुछ ऑपरेट कर पा रहा है। और इस बार उनके लिए मिस्टर ली एक सरप्राइज वीडियो भेजता है जिसमें वो एक इंसान को सफोकेट करके मार रहा था और ये रॉय था, उनका एक दोस्त। उनके आंखों के सामने ही मिस्टर ली उसे तड़पा तड़पा कर मार डालता है। वो लोग उस शौक से बाहर निकले भी नहीं थे, इसी बीच उन्हें पता चलता है ली ने उनके और एक दोस्त मोस्टली को भी बंदी बना लिया है। ये आदमी इस घर के लाइट्स को भी कंट्रोल कर पा रहा था और इस बार वो पूरे घर का लाइट्स ऑफ कर देता है, सिर्फ बैक डोर और स्टेयरकेस के लाइट को ऑन रखता है। ये एक हिंट था, मोस्टली ज़रूर इसी घर में ही, इधर वो ऊपर है और बैक यार्ड्स में है। सैम को ऊपर के फ्लोर से आवाज़ सुनाई देती है तो वो ऊपर चेक करने जाता है, लेकिन ऊपर तो कोई नहीं था। उसी बीच नीचे ब्रैड को ली एक ऑफर देता है। उसके पास इस घर से जिंदा निकलने का एक रास्ता है, लेकिन उसके बदले में ब्रैड को उसे कुछ देना होगा। उधर इस ऑफर से अनजान सैम को जब अंदाजा होता है मोस्टली शायद बैकयार्ड में है, वो उस तरफ भागता है और वो जैसे ही दरवाज़ा खोलता है उसे मोस्टली तो मिलता है, लेकिन बहुत ही भयानक हालत में। उसके फेस को प्लास्टिक से कवर किया गया था और उसके गले में था एक फांसी का फंदा। जैसे ही सैम दरवाज़ा खोलता है उस रस्सी में टेंशन क्रिएट होता है और मोस्टली मर जाता है, फिर से सैम के आंखों के सामने। इस बार सैम बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो चुका था, वो और कुछ समझ नहीं पा रहा था। ब्रैड उस लाश को चादर से ढककर बैक डोर के सामने ही रख देता है और जब नेक्स्ट टाइम फ़ोन बजता है तो सैम उसे उठाने से ही मना कर देता है, लेकिन ब्रैड फ़ोन रिसीव करता है और इस बार ली के साथ वो प्राइवेटली बात करता है। सैम नहीं जान पाता ली ने क्या कहा। ब्रैड से पूछने पर वो कहता है ली ने उसे एक चॉइस दिया था उसके पेरेंट्स और सैम के बीच और उसने सैम को चूज़ किया है, तो अभी उन्हें इस घर से निकलना होगा एज अर्ली एज पॉसिबल। लेकिन जैसे ही वो लोग निकलने लगते हैं उन्हें और एक फुटेज दिखाई देता है जिसमें ली ने इस बार पेयन को टारगेट बनाया है। सैम समझ जाता है ब्रैड इसके बारे में पहले से ही जानता था और शायद इसीलिए वो सैम को यहाँ से निकलने के लिए इतना फोर्स कर रहा था जिससे वो ये फुटेज ना देख पाए। लेकिन अभी जब सैम को सब कुछ पता चल चुका है वो इस घर में रुक कर पेयन को बचाने की कोशिश ज़रूर करेगा। अगर उन दोनों में से किसी ने भी इस घर से निकला तो ब्रैड के पेरेंट्स के साथ साथ पेयन की जान भी खतरे में आ सकती है, जो वो होने नहीं देगा। मगर ब्रैड ने अपना मन बना लिया था। वो निकलने लगता है तो मजबूरन सैम को उस पर हमला करना पड़ता है जिससे वो बेहोश हो जाता है। और इस बार ली सैम को एक ऑफर देता है, इधर पेयन और ब्रैड।
पेन की हालत सच में बहुत ख़राब थी। सैम को पता था अगर उसने उसकी बात नहीं माना तो वो पेयन को भी मार डालेगा। वो एक चाकू भी उठाता है मगर फाइनली वो ब्रैड को मार नहीं पाता। वो उसे बांध देता है जिससे वो यहाँ से निकल नहीं पाए और किसी की जान को खतरे में ना डाल पाए। सैम के पास और कोई रास्ता नहीं था, उसे सोचने का वक्त चाहिए था ये आदमी ये सब आखिर कर क्या रहा है और क्यों। उसी वक्त फिर से करंट ऑफ हो जाता है और हमें इसी घर में एक मास्क्ड मैन दिखाई देता है जो उन पर नजर रख रहा था, लेकिन वो लोग उसे नहीं देख पाते। टीवी पर एक वीडियो प्ले होने लगती है एक छोटी सी बच्ची की और सैम को याद आता है इस बच्ची को उसने शायद कहीं देखा है। हाँ, आज सुबह ही उसे एक फ्रेंड रिक्वेस्ट मिला था, उसने तो इग्नोर कर दिया और उसी का प्रोफाइल पिक्चर में ये लड़की थी। सैम जल्दी से उस प्रोफाइल को चेक करता है और पता चलता है ये आदमी लास्ट छः महीनों से उन्हें फॉलो कर रहा है। इस प्रोफाइल में उनकी कई सारे फोटोज है और एक वीडियो भी। पता नहीं क्यों ब्रैड इस वीडियो को देखने से उसे रोक रहा था, बार बार मना कर रहा था, लेकिन ये वीडियो टीवी पर अपने आप स्टार्ट हो जाती है और इस वीडियो को देखने पर सैम को पता चलता है उसके पीठ पीछे पेयन और ब्रैड का चक्कर चल रहा था। गुस्सा तो सैम को बहुत आ रहा था, उसका मन तो कर रहा था वो ब्रैड को यहाँ पर ही मार डाले। ऊपर से ली भी उसे ऑफर कर रहा था ब्रैड के जान के बदले में वो सभी को बचा सकता है। Now this is a crucial situation, a tough choice. इतने सारे लोगों की जान खतरे में है तो सैम को जो भी डिसीजन लेना होगा बहुत सोच समझ कर लेना होगा। आफ्टर ऑल ब्रैड अभी भी उसका बेस्ट फ्रेंड ही है। इन कंफ्यूजन में उसकी नज़र पड़ती है उस वीडियो फुटेज के तरफ जहां पर ब्रैड के पेरेंट्स को हॉस्टेज बनाया गया था और वो देखता है वहां पर जो घड़ी है वो तो दो घंटे पहले का समय दिखा रहा है, मतलब ये लाइव फुटेज नहीं है। सैम को डर लगने लगता है शायद कहीं उसने पेयन के साथ भी कुछ गलत ना कर दिया हो। तो सैम पेयन को देखना चाहता था, मगर ली पहले उसे डिसीजन लेने के लिए कहता है। सैम इस बार भी वो चाकू उठाता है और रस्सी काट कर ब्रैड को फ्री कर देता है, क्योंकि वो समझ गया था ये आदमी सिर्फ उन दोनों में फूट डालने की कोशिश कर रहा है, दुश्मनी पैदा करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन जो कुछ भी हो जाए they are brothers for life, उन्हें एक साथ रहना है तभी वो लोग सेफली यहाँ से निकल पाएंगे। लेकिन उसके इस डिसीजन के बदले में ली उन्हें ब्रैड के पेरेंट्स की रियल टाइम फुटेज दिखाता है, जिससे पता चलता है वो लोग तो दो घंटे पहले ही मर चुके थे। मतलब ये आदमी उनके साथ खेल रहा था, प्रैंक कर रहा था, मैनिपुलेट कर रहा था। इन एनी वे ये आदमी किसी को भी जिंदा नहीं छोड़ेगा। लाइट्स तो ऑफ हो ही चुका था। अभी सैम को बैक डोर की आवाज़ सुनाई देती है। वो चेक करने जाता है तो पता चलता है ये दरवाज़ा तो खुला है और हमें उसके पीछे हाथ में चाकू लिए ब्रैड दिखाई देता है। सैम कुछ सेकंड के लिए कंफ्यूज्ड हो जाता है, मगर ब्रैड सिर्फ उसे हेल्प करने आया था। वो लोग डिसाइड करते हैं वो लोग इस घर से निकलकर जिससे हो सके मदद मांगेंगे, क्योंकि शायद इसने अब तक पेयन को भी मार डाला होगा।
वो दोनों फ्रंट डोर से बाहर जाने के लिए निकल तो पड़ते हैं, लेकिन ब्रैड सैम को बाहर निकाल कर खुद को अंदर ही लॉक कर लेता है, क्योंकि उसे पता था एक ना एक को यहाँ पर ही रुकना होगा और उसे अपने पेरेंट्स की मौत का बदला भी तो लेना था। सैम ब्रैड को समझाने की बहुत कोशिश करता है, वो अकेला कुछ नहीं कर पाएगा, लेकिन ब्रैड दरवाज़ा नहीं खोलता। तो सैम बाहर देखने लगता है और बाहर निकलने के साथ साथ उसे घर के सामने एक वाइट वैन देखता है। इसी वैन को उसने वीडियो में भी देखा था, तो ये ज़रूर मिस्टर ली की ही गाड़ी है। तो वो उस वैन के अंदर जाता है और उसे अंदर पेयन मिलती है। उसकी हालत ख़राब थी लेकिन वो जिंदा थी। उधर ब्रैड को बैकयार्ड में मोस्टली की लाश दिखती है, लेकिन अगर इसकी लाश यहाँ पर है तो दरवाजे के पास वो कौन था? उसी वक्त हमें उसके पीछे वो मास्क्ड मैन दिखता है जो शायद उस पर हमला भी कर देता है, क्योंकि हमें ब्रैड के चिल्लाने की आवाज़ सुनाई देती है। ये आवाज़ सैम को भी सुनाई दी थी, तो वो अपने दोस्त को बचाने जाता है, लेकिन जाने से पहले वो पेयन को हेल्प ढूंढने के लिए भेजता है। फ्रंट डोर तो लॉक्ड था, तो वो भी बैक डोर से ही जाने की कोशिश करता है और वहाँ पर उसे भी मोस्टली की लाश मिलती है, लेकिन यहाँ पर ना ब्रैड था ना उसकी लाश। तो वो घर के अंदर जाता है उसे ढूंढने। उसे कंफ्यूज करने के लिए ली चारों तरफ से आवाज़ कर रहा था, कभी ऊपर के फ्लोर से, कभी किचन से, तो कभी लिविंग रूम से। जैसे ही सैम ऊपर जाने लगता है, उसे बाहर से पेयन के चिल्लाने की आवाज़ सुनाई देती है। वो बाहर भागता है तो वो देखता है पेयन मोस्टली की लाश को देखकर चिल्ला रही थी, लेकिन तभी सैम पर भी पीछे से वही मास्क्ड मैन हमला कर देता है। उसके हाथ में एक चाकू था, दोनों में हाथापाई होता है और सैम किसी तरह से वो चाकू उसी के शरीर में स्टैब कर देता है। वो उसे मारने में कामयाब तो हो चुका था, मगर तभी उसकी नज़र जाती है उसके हाथ पे जहाँ पर एक टैटू बना हुआ था। इस टैटू को सैम पहचानता है। आज सुबह ही उसने ब्रैड के हाथ पे ये देखा था, मतलब, मतलब ये ब्रैड था। उस आदमी ने बेचारे ब्रैड के हाथ मुंह बांध कर हाथ में चाकू थमा के सैम के पीछे उसे छोड़ दिया। इसीलिए उसने एक्चुअली कभी अपने दोस्त पे अटैक ही नहीं किया और सैम के लिए उसे मार पाना इजी हो गया। एग्जैक्टली यही तो मिस्टर ली चाहता था। पहले रॉय, उसके बाद मोस्ली और अभी ब्रैड। एक के बाद एक प्रैंक पंकी 69 ग्रुप के सारे मेंबर्स मर चुके थे। अभी शायद सैम की बारी थी, लेकिन मरने से पहले उसे जानना था ये ली मिस्टर ली कौन है और वो उनके साथ ये सब क्यों कर रहे थे। इसका जवाब मिस्टर ली उन्हें खुद देते हैं। सैम और पेयन जब ब्रैड के लाश के साथ बैकयार्ड में थे, उसी वक्त वहां पर आते हैं मिस्टर ली और वो अपने आप को इंट्रोड्यूस करते हैं। पता चलता है ये है मिस्टर कोलबेन, जिनके पत्नी को छः महीने पहले इन लोगों ने प्रैंक कॉल किया था। वो लोग तो उस वीडियो को पोस्ट करने के बाद उस बारे में भूल भी गए थे, क्योंकि वो लोग ये कभी नहीं सोचते थे कि उनके इन हरकतों के वजह से कोई सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस भी हो सकता है, कोई हर्ट हो सकते हैं, कोई सच में डेंजर में आ सकती है और किसी की जान भी जा सकती है।
छः महीने पहले जब ब्रैड ने वो कॉल किया था तो उसने लास्ट में तो ये अनाउंस कर दिया था कि ये एक प्रैंक कॉल था, आपके घर में कोई इंट्रूडर नहीं है, मगर उन्हें नहीं पता चला मिसेस कोलबेन ये बात सुन ही नहीं पाई। उनकी बेटी डेंजर में है ये जानकर वो इतने टेंशन में आ गई थी कि वो फ़ोन छोड़कर एक गन लेकर अपनी बेटी को ढूँढने गई थी और उनकी बेटी थी इजी, जिसका फ़ोटो मिस्टर ली का प्रोफाइल पिक्चर था। मिसेस कोलबेन इजी का रूम चेक करते हैं, वो सच में कमरे में नहीं थी, तो वो और भी ज़्यादा डर गई थी। तो जैसे ही एक दरवाज़ा खुलता है वो अचानक से शूट कर देती है, बिना जाने कि उस दरवाजे के पीछे उनकी अपनी बेटी थी। जब उन्हें पता चला उन्होंने अपनी ही बेटी को मार डाला है तो उन्होंने भी सुसाइड कर ली और ये सब कुछ सिर्फ एक प्रैंक कॉल के वजह से हुआ। कुछ लोगों के मजाक के वजह से दो इनोसेंट लोगों की जान चली गई, एक परिवार बर्बाद हो गया और किसी को कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ा। फ़र्क पड़ा था सिर्फ मिस्टर कोलबेन को। उस रात वो घर पर नहीं थे। घर लौटने के बाद जब उन्हें पता चला अपने पत्नी के सुसाइड के बारे में तो उन्होंने पर्सनली इन्वेस्टिगेशन शुरू किया और तब जाके उन्हें इस ग्रुप के बारे में पता चला। तब से लेकर आज तक वो उन्हें फॉलो कर रहा था। वो कहाँ जाते हैं, किस किस से मिलते हैं, उनकी करीबी कौन कौन है, सब कुछ। उन्हें तो बस एक मौके की तलाश थी और आज उन्हें वो मौका मिल ही गया। उसने सबको मार डाला। अगर सैम की पेरेंट्स यहाँ पर रहते तो शायद उन्हें भी मरना पड़ता, लेकिन अभी के लिए सिर्फ सैम ही ठीक है। ली उसे पेयन के सामने ही गन पॉइंट पे ले लेता है और हमें फिर से एक गोली की आवाज़ सुनाई देती है। वी कैन अज्यूम उसने सैम को भी मार डाला। लेकिन अगले सीन में ही हम सैम को जिंदा देखते हैं। वो तो सिर्फ सेंसलेस हो चुका था। जैसे ही उसका सेंस लौटता है वो अपने आप को घर के अंदर पाता है और अभी उसके हाथ में मिस्टर ली की गन और एक चाकू है। वो बाहर भागता है तो उसे बाहर पेयन की लाश मिलती है। मतलब मिस्टर ली ने वो शूट पेयन को किया था। वो सैम को मारना नहीं चाहता था, वो तो चाहता था सैम सफर करे, सबको खोकर वो ठीक वैसा ही फील करे जैसा उन्होंने फील किया था। तभी वहां पर पुलिस आ जाती है। शायद पेयन ने पुलिस को कॉल कर दिया था, लेकिन उन लोगों ने आने में बहुत देर कर दी, या फिर हो सकता है मिस्टर ली ने ही अपना काम खत्म होने के बाद पुलिस को इन्फॉर्म किया था। एनीवेज, अभी जब पुलिस आ चुकी है तो उनके सामने सैम था, हाथ में गन और चाकू लिए, तो उनके नज़रों में तो सैम ही गुनहगार बन गया। तो ये था मिस्टर ली का रिवेंज। उसने अपना बदला लिया, मगर सब कुछ कुछ इस तरह से प्लान किया जिससे सारे सबूत सैम के खिलाफ जाए। उन्होंने वीडियो में कभी भी अपना असली चेहरा नहीं दिखाया, हाथ में हमेशा ग्लव्स पहन रखा जिससे कहीं पर भी उनकी फिंगरप्रिंट्स नहीं मिली। इनफैक्ट इस घर में उनका कोई भी ट्रेस नहीं था और सारी फुटेजेस भी डिलीट कर दिया सिवाय उस वीडियो की जहां पे ब्रैड और पेयन के बीच बात चल रही थी, जिससे पुलिस को लगे सैम ने उनका खून आउट ऑफ जेलसी किया है। इनफैक्ट पुलिस को तो ये भी लगा शायद सैम ने बदला लेने के लिए ब्रैड के पेरेंट्स को भी मार डाला।
अब ये चार खून जब लिंक्ड हो ही चुके थे तो पुलिस मोस्टली और रॉय का खूनी सैम को ही समझने लगे थे। मिस्टर ली ने शायद वहां पर भी सैम के खिलाफ कुछ सबूत तो छोड़ा ही होगा। फिल्म के एंडिंग में हमें एक न्यूज़ रिपोर्ट दिखाया जाता है जिसमें सैम को ही मर्डरर टैग दिया जा रहा था और उसके अगेंस्ट सारे के सारे छः खून का चार्जेस थे। ये फिल्म यहाँ पर ही एंड हो जाती है। मुझे ये फिल्म पर्सनली काफ़ी अच्छी लगी, काफ़ी टेंशन भरा है, काफ़ी थ्रिलिंग है। मैं इस फिल्म की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, यूट्यूब पे ही अवेलेबल है, आप लोग भी ज़रूर देखना और comment सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना आप लोगों को ये फिल्म कैसी लगी। सो, फिलहाल के लिए thank you for watching this video. Tata.